तो हाय दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप chrome browser से आप अपने चैनल को ओपन करते हो या किसी के भी चैनल के होम पेज को ओपन करते हो या आप अपने चैनल के पेज को ओपन करते हो तो आप दूसरे के यूट्यूब के पेज को कैसे download कर सकते हो और आप साथ में अपने यूट्यूब पेज को कैसे download कर सकते हो, आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ और इसके साथ आपको क्या फ़ायदा मिलने वाला है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले अनिल टेक के चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस करना, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। अगर आप इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम कर सकते हैं, Facebook पर भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के chrome browser को ओपन कर लेना है। तो मैं अपने मोबाइल के chrome browser को ओपन कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैं अपने मोबाइल के chrome browser को ओपन कर लिया हूँ। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा आपके सामने। उसके बाद आपको सर्च में क्लिक कर लेना है। सर्च में क्लिक करने के बाद आपको इसमें सर्च करना है youtube.com। तो मैं इसमें सर्च कर लेता हूँ youtube.com। उसके बाद आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे कि नीचे तरफ आप देख सकते हो आ गया है, तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं। तो जैसे कि आप देख सकते हो YouTube का जो होम पेज है ये आपके सामने आ गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, एरो वाले बटन पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको थोड़ा सा ऊपर तरफ स्क्रॉल करना है। उसके बाद डेस्कटॉप साइड आपको दिखाई दे रहा है, इस पर टिक लगा लेना है। तो मैं इस पर टिक लगा लेता हूँ। टिक लगाने के बाद आपके सामने कंप्यूटर जैसे आपके सामने ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर तरफ आपको एक थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस आएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर तरफ एक download का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद जो यूट्यूब का जो होम पेज है ये download हो जाएगा और इससे आपको क्या फ़ायदा मिलने वाला है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ, इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना। तो चलिए हम अपने चैनल को ओपन करके दिखाने वाले हैं। उसके बाद हम अपने चैनल के पेज को download करके आपको दिखाने वाले हैं। तो मैं अपने चैनल के लोगों पर मैं क्लिक कर लेता हूं। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। बहुत सारे आपको ऑप्शन दिखाई देगा, जैसे कि your channel, YouTube studio, switch account, आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देगा। तो मैं अपने यूअर चैनल को ओपन कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है या आप यूट्यूब स्टूडियो को भी ओपन कर सकते हो। तो मैं यूअर चैनल पर क्लिक कर लिया हूँ। उसके बाद जो मेरा चैनल का जो पेज है ये आपके सामने ओपन हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर तरफ आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस पेज को आपको download कर लेना है। ऊपर तरफ एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपका जो यूट्यूब का जो पेज है, मतलब आपका चैनल जो अभी ओपन हुआ है, यूअर चैनल जो ओपन हुआ है, ये download हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको फिर से थ्री डॉट पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आपको एक download का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको राइट तरफ स्क्रॉल कर लेना है आपको। उसके बाद पेज का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं अभी जो भी पेज download किया हूँ ये आपके सामने दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद आपको इससे क्या फ़ायदा मिलने वाला है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि आप अपने youtube channel को chrome browser से जब भी आप ओपन करते हो तो ओपन करने के समय ये थोड़ा से टाइम लेता है या बहुत ज़्यादा टाइम ले लेता है। अगर आप अपने चैनल के होम पेज को download करके रखे हो या यूअर चैनल को download करके रखे हो या यूट्यूब स्टूडियो को download करके रखे हो तो आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हो। तो जैसे कि मैं आपको अभी करके दिखाने वाला हूं, तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं। उसके बाद जो यूट्यूब का जो होम पेज है ये ओपन हो जाएगा आपके सामने। तो जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर लिया हूँ, उसके बाद ये थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, उसके बाद यहीं से स्टार्ट कर सकते हो। तो इसी प्रकार आप अपने यूट्यूब के पेज को download करके डायरेक्ट स्टार्ट कर सकते हो। आपको बार-बार chrome browser में youtube.com आपको सर्च नहीं करना पड़ेगा और ना ही आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। ये ऑटोमेटिक आपको एक बार इसमें क्लिक करना है download पर और आपको अपने पेज पर क्लिक करना है और ये ओपन हो जाएगा। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताया हूँ और वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के पास शेयर करना। Thanks.